सो I hope so आप लोग अपने active directory सेटअप के साथ तैयार हो। तो इस वीडियो में हम active directory Post-Enumeration करने वाले हैं। अब पोस्ट एन्यूमरेशन से आप समझ गए होंगे, मैं बात कर रहा हूँ कि एंटरप्राइज जो विंडोज मशीन है हमारे को उस पर पहले से ही एक्सेस है, ठीक है। हम ये मान के चलेंगे हमारे को उस पर पहले से ही एक्सेस है। OSCP के अंदर वो एक्सेस आपको जैसे एक नॉर्मल इंडिपेंडेंट मशीन में मिलता है वैसे ही मिल जाएगा, ठीक है, एक्सेस मिल गया। अब यहाँ से हम एन्यूमरेट करेंगे अपनी वे कि कैसे हम उस सिंपल मशीन से, एक नॉर्मल एंटरप्राइज मशीन से कैसे हम डोमेन कंट्रोलर को ले सकते हैं, वो हम एन्यूमरेट करेंगे, रास्ता ढूंढेंगे कि कौन सा अटैक हम कर सकते हैं, कौन सा अटैक सूटेबल रहेगा जिससे हम डोमेन कंट्रोलर को अपने कंट्रोल में ले लें, ठीक है। अब जब भी आप एन्यूमरेशन की बात करते हो ना, एक बात याद रखना, एन्यूमरेशन के हमेशा दो तरीके होते हैं, एक होता है कन्वेंशनल तरीका, एक होता है मॉडर्न तरीका। कन्वेंशनल मतलब पुराना तरीका, तो पुराना तरीका भी पढ़ेंगे, अब इसमें कन्वेंशनल तरीके भी पढ़ेंगे कैसे हम एन्यूमरेट कर सकते हैं सिस्टम को। अब कन्वेंशनल तरीके जो पुराने तरीके हैं वो स्लो होते हैं, बहुत ज़्यादा मैनुअल पावर मांगते हैं, लेकिन मॉडर्न तरीके मॉडर्न तरीके ऑटोमेशन का यूज़ करते हैं, वही सब काम तेज़ी से करते हैं और बहुत एफिशिएंटली करते हैं, और जो उनका आउटपुट आता है वो समझना बहुत आसान होता है, क्योंकि आजकल ग्राफिकल टूल आ गए हैं बहुत ज़्यादा, ठीक है। तो ये इतने इंटेलिजेंट टूल हैं कि ये ऑटोमेटिकली आपको सजेस्ट कर देते हैं कि कौन सा अटैक करना चाहिए, कैसे आप अपनी पाथ बना सकते हो डोमेन कंट्रोलर पे। कन्वेंशनल तरीके में आपको खुद सब कुछ सोचना पड़ता है, ठीक है, कमांड्स लिखो, उनके आउटपुट पढ़ के समझो मैं क्या अटैक कर सकता हूँ। मॉडर्न तरीके में वो सारा एन्यूमरेशन भी अपने आप कर देते हैं और साथ में आपको सजेस्ट भी करते हैं आप ये अटैक कर सकते हो, कैसे आप एक एडमिन बन सकते हो, कैसे एडमिनिस्ट्रेटर बन सकते हो, कैसे डोमेन कंट्रोलर ले सकते हो, वो सब आपको ये बताते हैं, ठीक है, मॉडर्न वे में और ग्राफिकल यूजर इंटरफेस का यूज करके, तो वो सबसे बढ़िया बात होती है। तो हम इस वीडियो में दोनों देखने वाले हैं और आपको जो समझ आए आप वो एग्जाम में यूज कर सकते हो। मैं प्रेफर करता हूँ मॉडर्न तरीका यूज करना, वो फास्ट है, एग्जाम में काफी अच्छा रहता है यूज करना और उसका आउटपुट समझना भी आसान होता है।
तो मैंने यहाँ पे तीनों मशीन्स को रन कर लिया है। एक हमारी kali linux जो कि हमारी अटैकर मशीन है और दो हमारी active directory की लैब में मैंने जो आपको प्रोवाइड करी है, एक डोमेन कंट्रोलर जो कि विंडोज सर्वर 2019 है और एक क्लाइंट जो कि विंडोज 10 एंटरप्राइज मशीन। आप देखोगे तो यहाँ डेस्कटॉप वन के अंदर मैंने kali linux को रन कर रखा है जो कि अटैकर मशीन है, डेस्कटॉप टू के अंदर हमारी यहाँ पे विंडोज सर्वर रन कर रहा है और डेस्कटॉप थ्री के अंदर विंडोज एंटरप्राइज जो कि क्लाइंट है। तो सबसे पहले अब मेरे को क्या काम करना है, वो जो मशीन है विंडोज एंटरप्राइज पे पहले मैं उस पर लॉग इन करूँगा, क्योंकि हमारे को पोस्ट एन्यूमरेशन करना है तो मेरे पे एक मशीन का लॉगिन होना चाहिए। फिर मैं डोमेन का एन्यूमरेशन स्टार्ट करूंगा, नेटवर्क में क्या क्या है, कौन कौन से यूजर्स हैं, ग्रुप्स हैं, सब कुछ मैं एन्यूमरेट करूंगा, ठीक है। तो सबसे पहले लॉगिन के लिए मैं क्या यूज़ करने वाला हूँ, मैं यूज़ करने वाला हूँ इम्पैकेट टूल किट का, ठीक है, इम्पैकेट डैश, उसके बाद मैं यहाँ पे यूज़ करूँगा पी एस एग्जैक्ट, ठीक है। इम्पैकेट टूल किट के अंदर एक पी एस एग्जैक्ट स्क्रिप्ट आती है, हम उसका यूज़ लेंगे। कमांड है impacket dash P S exec, इसकी मदद से हम उस विंडोज़ मशीन के अंदर लॉगिन कर पाएंगे। अब इसका फॉर्मेट क्या होता है, इसको आपको यूजर नेम, पासवर्ड, आईपी वगैरह देना होता है। तो सबसे पहले आपको इसको देना होता है डोमेन नेम, किस पे हम अटैक कर रहे हैं। तो हम यहाँ पे देंगे F R I E N D S friends, ठीक है। उसके बाद फॉरवर्ड स्लैश, जब आपका डोमेन नेम एंड हो जाए उसके बाद आपको देना होता है फॉरवर्ड स्लैश, उसके बाद आपको यूजर नेम देना होता है। हमारा यूजर नेम है आर गैलर, ठीक है, हम इसकी मदद से लॉगिन करने वाले हैं आर गैलर यूजर की तरह।
उसके बाद आपको कोलन देके password capital P A S S W O R D one two three exclamation at the rate pound या हैश, ये आपको पासवर्ड फाइल में मिल जाएगा और मैंने आपको पिछली वीडियो सेटअप वीडियो में भी बताया था ये सब। जब आप पासवर्ड दे दो उसके बाद आपको देना होता है एट द रेट का साइन। एट द रेट का साइन देने के बाद आपको आईपी देनी है, जो टारगेट की आईपी है तो वो हम दे देते हैं one ninety two point one sixty eight point one fifty nine point one three two, ये मेरे में आईपी है, आप अपने में चेक कर लेना आईपी कॉन्फ़िग करके उस एंटरप्राइज विंडोज़ की क्या आईपी है। एंटर मारते हैं, अब आप देखोगे मेरे को यहाँ पे शेल मिल गया। अब सबसे पहले हमारे को जब शेल मिल गया तो मेरे को क्या काम करना है, सबसे पहले मैं एन्यूमरेशन स्टार्ट करना है, तो मुझे पता करना पड़ेगा डोमेन के अंदर कौन कौन से यूजर्स हैं, ठीक है, क्या क्या यूजर्स हैं और वो कौन कौन से यूजर्स हैं। देखो यूजर जो होते हैं ना एक डोमेन के अंदर, active directory के अंदर दो तरीके के यूजर होते हैं, एक होते हैं डोमेन यूजर्स, एक होते हैं domain admin. Domain user normal user है ना, जैसे कोई भी एक नॉर्मल यूजर होता है। डोमेन एडमिन्स मेन होते हैं। डोमेन एडमिन क्या होते हैं, वो पूरे डोमेन के एडमिन हैं, वो किसी भी लॉग कंप्यूटर में लॉग इन कर सकते हैं। वो डोमेन कंट्रोलर जो मेन हमारे को कंट्रोल करना होता है वो होता है डोमेन कंट्रोलर, जिसमें सारी इंफॉर्मेशन स्टोर है, जहाँ से हम सब कुछ कर सकते हैं, किसी भी यूजर को क्रिएट करना, डिलीट करना, किसी भी कंप्यूटर में कुछ भी करना, वो हम डोमेन कंट्रोलर के अंदर से कर सकते हैं। तो उस डोमेन कंट्रोलर के अंदर जो डोमेन एडमिन्स होते हैं वो लॉग इन कर सकते हैं, कुछ भी पॉलिसी बना सकते हैं, कोई भी ओयू बना सकते हैं, कोई भी यूजर क्रिएट कर सकते हैं, सब कुछ उनके हाथ में होता है ना। तो हमारा मेन काम होता है डोमेन एडमिन्स को टारगेट करना, डोमेन एडमिन जो यूजर है कोई भी उसको लेना। एक बार वो मिल गया तो हमारे को डोमेन कंट्रोलर का एक्सेस मिल जाएगा, समझ गए। तो मैं यहाँ पे सबसे पहले कमांड चलाऊंगा नेट यूजर। अब अगर आप खाली नेट यूजर कमांड चलाओगे तो नेट यूजर इस कंप्यूटर पे काम करेगा, इस कंप्यूटर के अंदर जो भी यूजर है वो हमारे को बता देगा। लेकिन इसके साथ हम एक ऑप्शन देंगे फॉरवर्ड स्लैश डोमेन। ये क्या काम करेगा, मेरे को पूरे डोमेन के अंदर जितने भी यूजर्स हैं वो मेरे को निकाल के देगा, ठीक है। एंटर मारते हैं। अब इसने मुझे बता दिया कि ये फ्रेंड्स डॉट डी सी के अंदर से मैंने इन्फॉर्मेशन फैच करी है, यानी कि डोमेन कंट्रोलर जो है उसका नाम है friends dash D C domain controller, ठीक है। और फ्रेंड्स डॉट लोकल ये हमारा डोमेन का नेम है, जैसे गूगल डॉट कॉम होता है वैसे ही फ्रेंड्स डॉट लोकल ये हमारे डोमेन का नेम है, ठीक है। और हमारे जो डोमेन कंट्रोलर है उसका नाम है फ्रेंड्स डैश डी सी, उसका होस्ट नेम है, समझ गए इस बात को, ठीक है। ये जो पूरी लैब है active directory की, मैंने फ्रेंड्स की थीम पे रखी है, फ्रेंड्स एक सीरीज है, ठीक है, उसके बेस पे रखी है। अगर आप लोगों ने अभी तक ये सीरीज नहीं देखी है नेटफ्लिक्स पे तो देख लो, 110% आपको बहुत पसंद आने वाली है सीरीज, सबसे बेस्ट सीरीज लगने वाली है आपको। तो अब यहाँ पे हम देख लेते हैं, इसके अंदर काफ़ी सारे यूजर है, administrator, C Bing, K R B T G T, R Geller, M Geller, R Green, J Tribbiani, P Buffet, S V C backup, ठीक है। ये सारे यहाँ पे हमारे यूजर्स हैं। अब एक यूजर की अगर मेरे को इन्फॉर्मेशन देखनी कि वो यूजर कौन है, डोमेन यूजर है या डोमेन एडमिन है, वो कैसे पता चलेगा, तो मैं दूंगा नेट यूजर, ठीक है, और उसके बाद यूजर का नेम, जैसे हम अभी आर गैलर यूजर में है ना, तो मैं आर गैलर देता हूँ और उसके बाद मैं यहाँ पे दे देता हूँ डैश डोमेन, तो ये मुझे डोमेन की उसकी इन्फॉर्मेशन निकाल के दे देगा। एंटर मारते हैं। अब आपको दिखेगा ये मुझे बता रहा है कि ग्लोबल ग्रुप मेंबरशिप ये कौन से ग्रुप का मेंबर है, ये है डोमेन यूजर्स का, यानी कि ये खास यूजर नहीं है, बेकार यूजर है, समझिए इस बात को। अब सेम हम एक यूजर था सी बिंग, हम उसको चेक करते हैं, सी बिंग जो यूजर था, नेट यूजर सी बिंग, ठीक है, और यहाँ पे हम करते हैं डोमेन। अब इसको देखते हैं हम ये किसका पार्ट है।
अब आप देखोगे तो यहाँ पे ये हमारे को क्या दिखा रहा है, ठीक है, ये हमारे को दिखा रहा है कि ये एडमिनिस्ट्रेटर का भी पार्ट है, डोमेन यूजर्स का भी पार्ट है, ठीक है, स्कीमा एडमिन्स, डोमेन एडमिन्स, ये हमारे लिए मेन है, ये डोमेन एडमिन्स का पार्ट है। यानी कि अगर हम किसी तरह सी बिंग यूजर को कंट्रोल कर ले, उसका पासवर्ड वगैरह निकाल ले, तो हम उसकी मदद से डोमेन कंट्रोलर के अंदर भी लॉगिन कर सकते हैं और फिर सब कुछ हम कर सकते हैं, ठीक है। अब आपने देखा था मैंने लॉगिन करा था आर गैलर की तरह, है ना, यूजर आर गैलर था हमारा। तो अगर मैं आपको करके दिखाऊं हु एम आई, ठीक है, तो यहाँ पे हमारे को दिखा रहा है एंटी अथॉरिटी सिस्टम, क्योंकि वो आर गैलर जो यूजर है, ठीक है, आर गैलर जो यूजर है वो इस करंट कंप्यूटर के अंदर एडमिनिस्ट्रेटर है, ठीक है, इस कंप्यूटर का वो एडमिनिस्ट्रेटर है, उसके सारे राइट है। लेकिन मैंने आप लोगों को दिखाया डोमेन के अंदर कौन है, वो डोमेन के अंदर एक नॉर्मल सा यूजर है, कोई पावर नहीं है, एक नॉर्मल डोमेन यूजर ग्रुप के अंदर वो आता है, कोई खास यूजर नहीं। इसके अंदर वो एंटी अथॉरिटी, इस कंप्यूटर के अंदर वो सब कुछ कर सकता है, लेकिन डोमेन में वो कुछ खास नहीं कर सकता। अब ये जितना मैंने एन्यूमरेशन आपको सिखाया, पोस्ट एन्यूमरेशन, ये था कन्वेंशनल तरीका। ऐसे बहुत सारे कमांड्स का यूज लेके आप बहुत सारी इंफॉर्मेशन एक्सट्रैक्ट कर सकते हो। पावर शेल में और बढ़िया बढ़िया कमांड है, उनकी मदद से इंफॉर्मेशन निकाल सकते हो। लोगों ने पावर शेल स्क्रिप्ट बनाई है इस काम को फास्ट करने के लिए, लेकिन मुझे ये तरीका पसंद नहीं है। बोरिंग तरीका है, जो आउटपुट आता है टेक्स्ट फॉर्मेट में, बहुत कुछ पढ़ना होता है। अब क्योंकि इतना एडवांसमेंट हो गया तो लोगों ने इसके लिए ग्राफिकल टूल्स बना दिए जो हमारे को ग्राफिकली हेल्प कर सकते हैं, हमारे को विजुअलाइज करके दिखा सकते हैं कौन सा कंप्यूटर कहाँ है, कौन सा यूजर क्या है, और वो हमारे को खुद से सजेस्ट भी कर सकते हैं कि आप ये अटैक करो, या ये वाला जो तरीका है, या ये वाले पाथ से आप डोमेन कंट्रोलर को कंट्रोल कर सकते हो, ये, ये वाले पाथ से आप डोमेन एडमिन बन सकते हो। वो टूल्स हमारे को खुद सजेस्ट भी करते हैं कि ये सब एक्सप्लोइटेशन आप कर सकते हो, है ना। तो हम उन टूल्स का मदद लेने वाले हैं। तो ये था कन्वेंशनल तरीका, आप ऐसे कमांड्स ले सकते हो, नेट यूजर जैसे कमांड हो गए, जैसे पावर शेल में बहुत सारे आते हैं, पावर शेल स्क्रिप्ट्स आती है, लेकिन हम लेंगे एक मॉडर्न टूल का यूज, ठीक है। तो वो मॉडर्न टूल है ब्लड हाउंड। ब्लड हाउंड मैंने आपको जैसे बताया पोस्ट एन्यूमरेशन करता है, एक active directory नेटवर्क के अंदर आप कैसे कंप्यूटर का एक्सेस आ जाए, उसके बाद ब्लड हाउंड आपके लिए एन्यूमरेशन करता है सारी खुद से, है ना। आपको चीज़ें फिर सजेस्ट करता है वो कैसे आप डोमेन एडमिन बन सकते हो, वो सब आपका काम करता है ग्राफिकली, ठीक है। अब ब्लड हाउंड जो होता है वो दो हिस्सों में काम करता है। पहला काम होता है उसका एन्यूमरेट करने सिस्टम को, और दूसरा काम होता है एन्यूमरेट करने के बाद फिर वो आपको ग्राफिकली सब कुछ समझाता है कि कौन कौन सा यूजर क्या है, क्या पावर है किसी यूजर की, और कैसे आप डोमेन एडमिन बन सकते हो। दो पार्ट होते हैं। तो पहला पार्ट हम लोगों को करना है, पहले हमारे को ब्लड हाउंड को बोलना पड़ेगा इस पूरे सिस्टम को एन्यूमरेट करो, डोमेन की सारी इंफॉर्मेशन निकाल के इकट्ठी कर लो एक जगह। तो उसके लिए हमारे को एक ई का यूज लेना पड़ता है। वो काम ब्लड हाउंड कैसे करता है, एक ई उसने दे रखी है जिसका नाम है शार्प हाउंड डॉट ई वो ई आपको मेरे GITHUB पे मिल जाएगी। हमारे को उसको अपलोड करके रन करना पड़ेगा। वो क्या काम करेगी, वो इस पूरे सिस्टम पे रन करेगी, सारी इन्फॉर्मेशन निकालेगी डोमेन की, और एक जिप फाइल बना के यहाँ पे रख देगी करंट फोल्डर के अंदर। फिर हम उस जिप फाइल को डाउनलोड करके ब्लड हाउंड में जब खोलेंगे तो ब्लड हाउंड को सब कुछ पता चल जाएगा, सारी इन्फॉर्मेशन इस डोमेन की पहुंच जाएगी, ठीक है। तो सबसे पहला काम आएगा इसको अपलोड कैसे करें शार्प हाउंड डॉट ई को। डाउनलोड आप लोग कर लेना मेरे GITHUB से, मैंने इसमें करंट डायरेक्टरी में डाउनलोड कर रखी है पहले से ही, मतलब मेरी लोकल मशीन पे। अब मैं इसको अपलोड कैसे करूं यहाँ पे, जिस मशीन में हम एंटरप्राइज में इसको अपलोड कैसे करें, उसको अपलोड करने के लिए यहाँ पे आप हेल्प लिखोगे ना तो इम्पैकेट पी एग्जैक्ट के अंदर हमारे को कुछ कमांड्स मिलते हैं हेल्प करने के लिए, ठीक है। इम्पैकेट के अंदर जैसे एक कमांड है एलपुट, ये क्या काम करता है, एक फाइल को अपलोड करने में हेल्प करता है, तो हम इसका यूज लेंगे। तो हम यहाँ लिखेंगे एलपुट शार्प हाउंड डॉट ई एक्स ये अपलोड कर देगा शार्प हाउंड डॉट ई को इस सिस्टम के ऊपर। एंटर मारते हैं। अब ये जो एडमिन शेयर है उसके अंदर अपलोड कर दिया होगा, यानी कि इसने सी विंडोज़ के अंदर अपलोड कर दिया होगा उस शार्प हाउंड डॉट ई को, ठीक है। अब आप इसको रन कर सकते हो, तो इसको रन कर लेते हैं हम। यहीं पे आप डायरेक्ट लिखोगे शार्प हाउंड डॉट ई तो शायद काम कर भी जाएगी। एक बार एंटर मार के देखते हैं, एक बार रन करके देखते हैं शार्प हाउंड डॉट ई एंटर मारते हैं और शायद हमारे को सी विंडोज़ के अंदर जाना पड़ेगा। अब दोबारा करते हैं एलपुट शार्प हाउंड डॉट ई को दोबारा अपलोड करते हैं। अपलोड हो गई है। अब रन करके देखते हैं शार्प हाउंड डॉट ई हो गई है कि नहीं हो गई है। एंटर मारते हैं और इस बार ये रन करने लग गई है। आपको दिख रहा होगा ये अटक जाएगी थोड़ी देर क्योंकि बहुत सारा एन्यूमरेशन करेगी। अब देखो यहाँ पे आने लग गया है, ये कलेक्शन कर रही है, ग्रुप्स निकालेगी, local admin, sessions, trust, ACL container, RDP, object props, DCOM, SPN targets, PS remote, सब कुछ ये हमारे को निकाल के एक जगह एक जिप फाइल बना के दे देगी। उस जिप फाइल को हमारे को वापस अपने काली में डाउनलोड करना पड़ेगा। तो अब आप लोग देखोगे तो यहाँ पे कंप्लीट हो गया है। और अगर मैं यहाँ पे डिर करूँ, ठीक है, तो शायद आपको यहाँ पे एक जिप फाइल भी बढ़िया सी दिख जानी चाहिए, जो कि काफ़ी बड़ा आउटपुट आता है इसका। हमारे को एक जिप फाइल ढूंढनी है यार, वो जिप फाइल कहाँ से ढूंढेंगे इतने बड़े आउटपुट के अंदर हम। तो आप लोग देखोगे यहाँ पे सबसे ऊपर ही हमारे को दिख रही है ये वाली ब्लड हाउंड डॉट जिप। इसको हम लोग डाउनलोड कर लेते हैं अपने सिस्टम पे, सारी इन्फॉर्मेशन इसके अंदर आ चुकी है। तो इसको नाम कॉपी कर लेते हैं हम, हेल्प करते हैं। हेल्प में हमारा कमांड जो है डाउनलोड करने के लिए वो है एल गेट, तो हम इसको दे देते हैं एल गेट यहाँ पे। तो एल गेट और उसके बाद यहाँ पे हम पेस्ट कर देते हैं इसका नाम फाइल का। और उसके बाद डाउनलोड हमारे को करंट डायरेक्टरी में करनी है, तो शायद मैं डॉट दे दूँ या कुछ ना दूँ तो काम चलेगा। ट्राई करते हैं एल गेट का, एंटर मारते हैं। तो अब हमारा इसका काम तो खत्म हो गया है, तो इसको एग्जिट कर देते हैं शेल को, एल एस करते हैं और हमारे को यहाँ पे हमारी जो ब्लड हाउंड डॉट जिप है वो हमारे को यहाँ पे मिल गई, ये हमारे को यहाँ पे चाहिए थी। अब हम अपना जो ब्लड हाउंड टूल है उसके अंदर इसको ओपन करेंगे। तो ब्लड हाउंड को रन करने के लिए सबसे पहले आपको लिखना पड़ेगा नियो फोर जे कॉन्सोल, ठीक है, ये आपको कमांड लिखना पड़ेगा। एंटर मार दो, ये लिखने के बाद ये नियो फोर जे को रन कर देगा, जिसके ऊपर बेस्ड है हमारा ब्लड हाउंड, जिसका यूज लेता है नियो फोर जे का, ये उसको रन कर देगा। अब नियो फोर जे स्टार्ट होने के बाद कुछ आपको ऐसा दिखेगा। अब अगर आप लोग पहली बार नियो फोर जे को रन कर रहे हो, ठीक है, आपसे आपने अभी तक एक बार भी नियो फोर जे को रन नहीं करा या ब्लड हाउंड को रन नहीं करा है, तो आप लोगों को सबसे पहले यहाँ पे जाना पड़ेगा। यहाँ पे आपको एक लिंक मिलेगा, इस लिंक पे जाओ, इस लिंक को ओपन कर लो अपने ब्राउजर पे। आपको कहेगा कि यूजर नेम और पासवर्ड रखने के लिए बोलेगा कि एक यूजर नेम रखो और पासवर्ड, वो अपने हिसाब से आप सेट कर लेना, ठीक है। वो यूजर नेम ही और पासवर्ड आपको चाहिए होगा ब्लड हाउंड में लॉगिन करने के लिए, ठीक है। तो इसको याद से सेटअप कर लो, यहाँ पे जाके आप सेटअप कर लेना यूजर नेम पासवर्ड, और वो ब्लड हाउंड में फिर आप लॉगिन कर पाओगे। तो अब जब आपका ये रन हो जाएगा पूरा, आपने सब कुछ सेटअप कर लिया होगा, तो आपको लिखा आएगा स्टार्टेड। स्टार्टेड लिखने के बाद अब हम यहाँ पे अपने मेन्यू में जाएंगे ऊपर किनारे पे, ठीक है, और यहाँ सर्च करेंगे ब्लड हाउंड। अब मुझे ये नहीं पता ये ऑलरेडी इंस्टॉल आता है काली के अंदर, नहीं आता। अगर नहीं आता होगा तो कर लेना एप्ट इंस्टॉल ब्लड हाउंड हो जाएगा। अब क्लिक करते हैं ब्लड हाउंड के ऊपर। अब ब्लड हाउंड खुलने के बाद कुछ आपको ऐसा दिखेगा, ठीक है। जब आप नियो फोर जे को रन कर दोगे उसके बाद आप ब्लड हाउंड को खोलोगे तो आपको यहाँ पे टिक आ जाएगा। अगर नियो फोर जे रन नहीं कर रहा होगा और ब्लड हाउंड रन करोगे तो यहाँ क्रॉस आ जाएगा, इसका मतलब ब्लड हाउंड काम नहीं करने वाला, ठीक है। तो यहाँ टिक चाहिए होगा आपको, टिक। तो अब मेरा हो गया, मैं यहाँ लॉगिन कर लेता हूँ, मैं अपने पासवर्ड और यूजर नेम डाल देता हूँ, ठीक है, नियो फोर जे, और उसके बाद अपना पासवर्ड डाल दो यहाँ पे।
लॉगिन कर लो उसके बाद। अब ब्लड हाउंड खुलने के बाद कुछ आपको ऐसा दिखने वाला है, ये है ब्लड हाउंड का इंटरफेस। अब सबसे पहले हमारे को कहाँ जाना होता है, जब हमारे को ऐसे जिप फाइल दे देता है एक शार्प हाउंड, तो हमारे को जाना होता है यहाँ पे एक ऑप्शन आएगा अपलोड डेटा। हमारे को अपलोड करना है अपना डेटा, है ना, फोर्थ वाला जो ऑप्शन होगा याद रखना अपलोड डेटा। तो आपको इस पर क्लिक करना है और आपको उस जिप फाइल के पास चले जाना है जो जिप फाइल आपको शार्प हाउंड ने दी थी, जिसको हमने डाउनलोड करा था अपने सिस्टम पे, ये वाली जो है ब्लड हाउंड डॉट जिप, इस पर चले जाना और इसको ओपन कर लेना है आप लोगों को। अब अपलोड होने के बाद आपको ये कुछ ऐसा दिखेगा, ये एक एक करके इन फाइल्स को पढ़ने लगेगा। उसके अंदर बहुत सारी फाइल्स होती है, जेसन फाइल्स, उनको ये धीरे धीरे करके पढ़ने लगेगा। जब ये सारी हंड्रेड परसेंट हो जाए, ठीक है, ये आपको दिखेगा जीरो परसेंट है, ये सबको अपलोड कर रहा है धीरे धीरे करके। जैसे ये सारी हंड्रेड परसेंट हो जाए उसके बाद हम अपना काम करेंगे। उसके बाद आप दबा सकते हो क्लियर फिनिश्ड और इस क्रॉस को दबा दो तो हो जाए, तो उसके बाद ये हट जाएगा पॉपअप साथ, ठीक है। आपको क्रॉस दबा देना जब ये सारे हंड्रेड परसेंट हो जाए। तो अब आप देखोगे मेरे में यहाँ पे सारे अपलोड हो गए हंड्रेड परसेंट, सब कुछ यहाँ पे अपलोड दिखा रहा है, अपलोड प्रोग्रेस पूरी हंड्रेड परसेंट। तो मैं इसको क्रॉस कर दूंगा यहाँ से। और उसके बाद आपको यहाँ पे एक दिख रहा होगा ये थ्री बार्स सी बनी हुई आ रही है ना साइड में, इस पर क्लिक करेंगे हम लोग और यहाँ से हमारा पहला इंटरफेस जो है हमारा यहाँ पे खुल के आपको दिख जाएगा। ये है पूरा यहाँ से स्टार्ट होता है ब्लड हाउंड, ठीक है। अब मेन चीज़ यहाँ पे आप ब्लड हाउंड में देखोगे तो ये बता रहा है हमारे को इस, इस पूरे डोमेन के अंदर दो कंप्यूटर हैं, हमने देखा था दो हैं, एक डोमेन कंट्रोलर एक एंटरप्राइज, आठ ग्रुप्स हैं, ठीक है। और यूजर्स हमारे को यहाँ पे नहीं दिखा रहा है, ठीक है, वो अभी हम देख लेंगे, अलग से भी दिख जाएंगे यूजर्स हमारे को। उसके अलावा रिलेशनशिप्स बता रहा है, उनके बीच में ए सी एल से बता रहा है, लेकिन ये सब हमारे किसी काम के नहीं है, ठीक है। हमारे को मेन जाना है एनालिसिस के अंदर, ठीक है। एनालिसिस वाला ऑप्शन दिख रहा है यहाँ पे, इस पर क्लिक करो। अब यहाँ पे हमारे को क्वेरीज मिलते हैं जिनकी मदद से हमारे को चीज़ें बताता है। जैसे मैं इसको बोलता हूँ कि सारे डोमेन एडमिन्स बताओ मेरे को, इस, इस पूरे डोमेन के अंदर कौन कौन डोमेन एडमिन है। मैं इस पर क्लिक करता हूँ, ठीक है। अब इसने मुझे बता दिया कि इस वाले जो कि ये जो डोमेन एडमिन्स ग्रुप है ना, फ्रेंड्स डॉट लोकल डोमेन के अंदर, इसके मेंबर कौन है कौन है। यहाँ पे अगर आप स्लाइड करोगे थोड़ा सा, आर ग्रीन एक डोमेन एडमिन है, एस वी सी बैकअप एक डोमेन एडमिन है, सीबिंग एक डोमेन एडमिन है और एडमिनिस्ट्रेटर एक डोमेन एडमिन है। ये चार डोमेन एडमिन है इस पूरे डोमेन के अंदर, समझ गए इस बात को। उसके अलावा आप देखोगे बहुत सारी यहाँ पे ऐसी क्वेरीज हैं जो आपको हेल्प करती है। जैसे क्वेरी है shortest path to high value targets. High value targets जो है क्या शॉर्टेस्ट पाथ हो सकता है वो हमारे को एक खुद से सजेस्ट करके बताता है। डोमेन एडमिन पे क्या शॉर्टेस्ट पाथ हो सकता है वो हमारे को ये देख के बता सकता है, ठीक है। ऐसी ऐसी चीज़ें हमारे को बता सकता है। अब आप इसको अपने हिसाब से यहाँ पे एक्सप्लोर कर सकते हो, चीज़ों को देख सकते हो। हम यहाँ पे मेन जिस चीज़ पे फोकस करने वाले हैं मैं वो बताता हूँ, ठीक है। अब यहाँ पे हम एक क्वेरी यूज करते हैं लिस्ट ऑल कर्बरोस्टेबल अकाउंट, ठीक है। हम देखेंगे कौन कौन से अकाउंट है जो कर्बरोस्टेबल है। और कर्बरोस्टिंग की बात हम अगली ही वीडियो में करने वाले समझेंगे, पूरा कर्बरोस्टिंग अटैक क्या होता है, कर्बरोस क्या होता है, ये पूरा समझेंगे। लेकिन अभी के लिए हम देखते हैं कि कौन कौन से ऐसे अकाउंट है जो, जो कर्बरोस्टेबल अकाउंट्स है। तो इस पर क्लिक करते हैं।
अब इसने हमारे को बता दी दो अकाउंट है जो कर्बरोस्टेबल अकाउंट है, ठीक है। अब यहाँ पे आप देख रहे हो एक अकाउंट है K R B T G T. अब ये डिफॉल्ट अकाउंट होता है, ये आपको हर डोमेन के अंदर मिलेगा, हम इस पर ध्यान नहीं देते। जो दूसरा अकाउंट है एस वी सी बैकअप, अब ये वाला जो अकाउंट है ये नॉन डिफॉल्ट है, यानी कि ये बनाया गया स्पेशली, ये डिफॉल्ट अकाउंट नहीं है। और हमने एक और चीज़ देखी थी अभी, जब हमने देखा था कि कौन कौन से यूजर्स डोमेन एडमिन्स हैं, तो ये वाला अकाउंट वहां पे भी आया था, यानी कि एस वी सी बैकअप जो है वो एक कर्बरोस्टेबल अकाउंट भी है और एक डोमेन एडमिन भी है। अब हम अगली वीडियो में समझेंगे कर्बरोस्टिंग क्या होता है। कर्बरोस्टिंग एक अटैक होता है जिसकी मदद से जो कर्बरोस्टेबल यूजर है, यानी कि ये वाला यूजर, हम इसका हैश निकाल सकते हैं, ठीक है। जो कर्बरोस्टेबल यूजर होता है हम उसका हैश निकाल सकते हैं, और हैश निकालने के बाद आपको पता है बहुत इजीली हम क्रैक भी कर सकते हैं उस हैश को। तो अगर मेरे को यूजर नेम पता चल गया एस वी सी बैकअप, मेरे को उस यूजर का हैश मिल जाता है कर्बरोस्टिंग अटैक से, जो कि हम देखेंगे कि हम कर्बरोस्टिंग कर सकते हैं नहीं, ठीक है। अगर कर पाते हैं और हैश मिल जाता है तो मैं उस हैश को क्रैक करके पासवर्ड निकाल लूंगा। अब मेरे पासवर्ड और यूजर नेम आ गया, ठीक है, और मुझे पता है ये डोमेन एडमिन है, तो मैं क्या इसकी मदद से डोमेन कंट्रोलर पे जा सकता हूँ? हाँ बिल्कुल जा सकता हूँ, तो हम वही करने वाले हैं। तो हमने यहाँ पे एन्यूमरेट करा कौन कौन से डोमेन एडमिन है, फिर हमने देखा कर्बरोस्टेबल अकाउंट कौन से, फिर हमारे को पता चलता है कि एक अकाउंट कॉमन है, ठीक है। ये वाला जो अकाउंट है कर्बरोस्टेबल है, यानी कि हम इस पर अगर कर्बरोस्टिंग अटैक करेंगे तो हमारे को इसका हैश मिल जाएगा, और हैश मिलने का मतलब है पासवर्ड मिल गया, ठीक है। और ये डोमेन एडमिन है तो इसकी मदद से हम डोमेन कंट्रोलर पे एक्सेस भी ले सकते हैं। तो यही हम यहाँ पे करने वाले हैं, ठीक है। ये आपको enumeration I hope so clear हो गया हो। जिन लोगों को अभी थोड़ी सी दिक्कत हो रही है तो वो कर्बरोस्टिंग अटैक जब आप समझोगे तो आपको पूरा समझ आ जाएगा मैं किस तरफ क्या बिल्ड कर रहा था, क्या समझाने की कोशिश कर रहा था। आपको ये पूरी ये वाली वीडियो और अगली वीडियो दोनों समझ आ जाएगी, ठीक है। और अगर आपको एक और चीज़ देखनी है तो आप ये भी देख सकते हैं, एक क्वेरी है shortest path from kerberoastable user, है ना, इस पर क्लिक करते हैं। अब ये मेरे को बताएगा कि एक कर्बरोस्टेबल यूजर है उसकी मदद से शॉर्टेस्ट पाथ क्या है कि जिससे मैं डीसी डोमेन कंट्रोलर का एक्सेस ले पाऊँ, ठीक है। तो ये हमारे को खुद से भी बताएगा। अभी तो हमने अपनी तरफ से सोचा क्या क्या कर सकते हैं हम कर्बरोस्टिंग अटैक, ये वो, ये खुद भी हमारे को बता सकता है। तो मैं एक सेलेक्ट करता हूँ डोमेन, फ्रेंड्स डॉट लोकल पे क्लिक करते हैं, उसके बाद कह रहा है कौन से कर्बरोस्टेबल अकाउंट, तो हमारे को इस पर देखना है एस वी सी बैकअप, क्लिक करते हैं। तो इसने वही सीधी सी चीज़ हमारे को समझाई है कि जो एस वी सी बैकअप है ये डोमेन एडमिन का पार्ट है, जिसकी मदद से हम ये जो फ्रेंड्स डी सी वाली मशीन है इसका एक्सेस ले सकते हैं, ठीक है। अगर हम इसका एक्सेस ले लेते हैं किसी तरह इस वाले का, तो ये डोमेन एडमिन का पार्ट है और इसकी मदद से हम फ्रेंड डीसी का ले सकते हैं, ठीक है। तो ये हमारे को ऑटोमेटिकली चीज़ें बताता है कि आप ऐसे जाके ऐसे ले सकते हो कि आप इसका एक्सेस लोगे तो ये डोमेन एडमिन भी है और इसको इस मशीन पे भी एक्सेस है, तो आपको डीसी पे भी एक्सेस मिल जाएगा और आप एक डोमेन एडमिन भी बन जाओगे, ये हमारे को बता रहा है, ठीक है। तो आपको ये जो पूरा लिस्ट ऑल कर्बरोस्टेबल अकाउंट है ये सब देखने की जरूरत ना पड़ती, आप सीधा इस पर क्लिक करोगे तो आपको इस क्वेरी से भी हो जाएगा। और ऐसी दुनिया भर की बहुत सारी अच्छी अच्छी क्वेरी हैं इसके अंदर, ठीक है। इन क्वेरीज को देखो ये क्या बताती हैं, समझने की कोशिश करो, AD Lab के साथ खेलो तो आपको और ज़्यादा क्लियर हो जाएंगी चीज़ें।
सो आई होप सो आपको पोस्ट एन्यूमरेशन पूरा क्लियर हो गया हो, ठीक है। अब यहाँ से हम पोस्ट एक्सप्लॉयटेशन करने वाले हैं, जो कि बहुत फन पार्ट है, बहुत मजा आने वाला है आप लोगों को। अगली ही वीडियो में हम पोस्ट एक्सप्लॉयटेशन करेंगे, और पोस्ट एक्सप्लॉयटेशन यानी कि एक्सप्लॉयटेशन इतना छोटा नहीं है, एक वीडियो जितना नहीं है, वो बड़ा होगा, ठीक है। एक वीडियो से ज़्यादा वीडियोस होंगी उसमें, ठीक है। तभी आपको भी मज़ा आएगा कि हम अलग अलग तरीके सीखेंगे एक्सप्लॉइट करने के active directory में, तब और ज़्यादा फन होगा, ठीक है।
तो एन्यूमरेशन अपने पूरा रेडी रखो, जो जो चीज़ें मैंने बताई हैं उनको मार्क डाउन करके रखो, क्योंकि वो अगली वीडियो में आपके बहुत काम आने वाली है एक्सप्लॉयटेशन करते हुए। सो I hope so आपको ये वीडियो पसंद आई हो। So please like the video, subscribe the channel. Thank you and good bye.